So, hello दोस्तो, आपका भाई प्रिशांत, आप लोगों को आज बहुत ही अच्छी बात बताने आया, बहुत ही अच्छी नोलिज देने आया, जो आपको पता हुनी बहुत ज़रूरी है, अगर आप बिजनस स्टार्ट करना जाते हैं, कोई भी बिजनस स्टार्ट करना जाते हैं तो ये बहुत ज़र्दा इंप्रिटेंट बात है, मेरे दोस्तो, आप लोगों को भी पता है, और बहुत सारे लोगों का क्वेशन है, कि मेरे भाई, मेरी मम्मी कह रही है, मेरे पापा कह रही है, क्या भाई, इस चीज का future है, क्या इसमें तेरा future secure है, क्या तो इसके अंदर आप लोग के लिए बीडियो है, जिनके ये question है, जिनके दिमाग में ये सारी queries है, वो आज में clear करने वाला हूँ, clear and cut बात बता हूँगा, कि हाँ ये career आपके लिए सही है, गलत है, क्या चीज की कमी है, क्या चीज अच्छी है, सारी चीज आपको बताने वाला हूँ, तो अ मेरे भाई, सब का ये question है, कि हमारा career इसके अंदर set है या नहीं, जो मैं affiliate marketing स्टार्ट कर लेता हूँ, तो भाई, क्या affiliate marketing करता रो जाँगा, मैं और कुछ नहीं करूँगा, तो दोस्तों आज आज आपको वह एक बात बताता हूँ, आज से दो साल पहले मैं affiliate marketing स्टार्ट करी देन उसके बाद उसको sale and refer करना स्टार्ट करा, लोगों से बताना स्टार्ट करा, तो मेरे भाई, धीरे धीरे मेरा जो knowledge है बढ़ती चलीगी, बढ़ती चलीगी, experience बढ़ता चला गया, मुझे पता चलता गया, कि मैं आगे और क्या के चीज़े कर सकता हूँ, दोस्तों कि अगर आपसे sales आ गई ना तगडी अच्छे करने, marketing करनी अगर अच्छे आ गई आपसे, आप sales निकालना सीख गए, तो मेरे भाई, आपको कोई भी बंदा पैसे कमाने से ने ड़क सकता, क्योंकि हर एक business sales से चला है, अपने गोल कप्पे वाली दुकान ले लो, पडचून कमान बेक रहा है, अगर वो बेक रहा है, तो वो पैसा कमा रहा है, वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी भी है, तो ये चीज़ आप समझ गयो ना, कि पैसा कमाना है, तो sales आपको आनी चाहिए, तो मुझे affiliate marketing में sales से गई, आपको उतारू क्या करियर है, इसके अंतरे नहीं, अब क्या है, जब affiliate marketing आपने start कर ली मेरे भाई, तो आपको बहुत सारी चीज़े सीखोगे, नहीं नहीं, ऐसा नहीं कि affiliate marketing करते ले जाओगे, affiliate marketing साब sales करना सीखोगे, आप उसके बाद आगे बताता हूँ, मैंने sales करना सीखा, उसके बाद मुझे communication इसकी मेरी बहुत अच्छ मैंने सीखी, उसके साथ मेरे भाई, मैंने YouTube बना ना सीखा, YouTube चैनल खोल देजी, अब देखो, मैं affiliate मारे इडिन से पैसा कमाता हूँ, YouTube से भी मैं पैसा कमाता हूँ, अब क्या YouTube से पैसा कमाता हूँ, उसके साथ-साथ मेरी बहुत बड़ी audience बन चुकी है, दोस्तों आप ही ल जिसके पास audience है, मतलब अगर मैं आज चाहूँ कुछ और business करना हूँ, और कुछ बड़ा करना, तो मेरे पास बहुत सारे लोग है, जो मेरे साथ business start करना चाहेंगे, और मेरे साथ business start करेंगे, तो मेरे बन चीज मिली है मुझे, अगर मैं उस दिन वो course नहीं purchase करता, क्या मैं पहुच पाता, इसके बाद अब मता दो, मैं क्या ऐसा हो सकता है, पैसा ना कमा हूँ, इसके बाद मेरे पास इतनी सारी opportunity है, कि मैं brand promotion कर सकता हूँ, यूटूब पर अपने, ठीक है, मैं भी करता नहीं हूँ, आपने देखा हूँ, किसी का मैं इकाद promotion करा है, मैंने ज्याद सारी opportunity पैसा कमाने की, और एक और बाद होता हूँ, जो affiliate marketing है, मैं यह future है, ठीक है, यह digital marketing आपको future है, आने वाले time कैसा होने वाले है, सब कुछ digital होने वाले है, वह आप लोग देख रहे हो, हर एक बंदे के हाद में phone है, सबसे पहले जब आज से दो, तीन, चार साल पहले तो मेरे भाई, चार साल में इतना थाकड़ाई डिफरेंस आया कि आपके ममी पापा के पास smartphone है, सब के पास है, उस टाइम पे ना ममी पापा के ना मेरे पास किसी के पास नहीं था, समझ रहे हो ना कितना changes आ रहे है, तो मेरे आने वाला time तो पूरा digital होने वाले है, सब जो भी करना है, digitally करना है, सब कुछ नया जो भी skill सीखो वो digitally सीखो, और affiliate marketing की बहुत ही अच्छी skill है सीखने के लिए, आप सीखना चाहते हो तो, तो मेरे भाई इसके अंदर career है, जो पढ़ाई करते रहो, affiliate marketing साथ साथ करते रहो, पहलल चलाते रहो, जब आपको दिखाई दे ज यूट्यूब चैनल स्टाट कर दे, वीडियो बनाने स्टाट कर दिया, इंस्टाग्राम पे वीडियो स्टाट कर दे, ट्रेनिंग देना स्टाट कर दिया, बहुत साब चीज़े, तो दर भाई ये चीज़े, तो career है, वो आपके उपर depend करता है, कि आप कर सकते हो ये नहीं क सब कुछ बैस्ट अगर इंटरस्ट नहीं है तो कोई फायदा नहीं है ठीक है इतना ही ता इस वीडियो में अगर वीडियो अच्छी लेगी तो like करना, comment करना, मेरे भाई बोऊट था नहीं है तो मैं चाहता हूं कुछ नया कॉंटेंट लेकाना तो आप मुझे सजेस्ट करो नया कॉंटेंट क्या लाऊँ इससे आपको बहुत जद नहीं हो लिजाओ, ओक गयास, thanks so much, bye-bye